पैरों में दर्द एक आम बीमारी है जो जीवन के एक बिंदु पर आकर किसी को भी प्रभावित कर सकती है। यह पैरों की उंगलियों, एडी, तलवे और टखने सहित पैरों में कहीं भी हो सकता है। क्या आपके पैरों में दर्द रहता है और कमजोरी महसूस होती है? और दर्द होने पर आप अक्सर पेन किलर दवाओं का सहारा लेते हैं। दोस्तों, अगर आप पेन किलर दवाओं का सहारा लेते हैं तो ये आप गलत करते हैं, क्योंकि पेन किलर दवाएँ उस टाइम के लिए हमारे दिमाग की नस को सुन कर देती है और दर्द वैसा का वैसा रहता है, लेकिन हमें समझ नहीं आता कि हमारे यहाँ पे दर्द हो भी रहा है या नहीं हो रहा। इसलिए पेन किलर दवाओं का इस्तेमाल करके हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, जबकि पेन किलर दवाओं से हमें और अनेक बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आप पेन किलर दवाओं का इस्तेमाल ना करके अपने पैरों के दर्द को दूर करने के लिए घरेलू उपचारों को अपनाएं। इसके कारण पैरों के दर्द की वजह हो सकती है मसलन मांसपेशियों में सिकुड़न, मसल्स की थकान, ज़्यादा वॉक करना, एक्सरसाइज करना, स्ट्रेस लेना, ब्लड क्लॉटिंग की वजह से बनी गांठें, घुटनों, हिप्स व पैरों में सही ब्लड सर्कुलेशन न होना, पानी की कमी, सही डाइट न लेना, खाने में कैल्शियम व पोटेशियम जैसे मिनरल्स और विटामिन्स की कमी वगैरह से पैरों में दर्द की शिकायत हो जाती है। इसके लक्षण, इस दर्द में मसल्स में सिकुड़न होती है और घुटनों और जांघों व पैरों में दर्द रहने लगता है। कभी-कभी दर्द की वजह से एक्सरसाइज में भी दिक्कत होती है। प्यारे दोस्तों, अब मैं आपको घरेलू उपचार बता रही हूँ जिसके द्वारा आप अपने दर्द से निजात पा सकते हैं। सेंधा नमक। सेंधा नमक एक और प्रभावी घरेलू उपचार है जो आपके पैरों के दर्द को तत्काल राहत प्रदान करता है। दोस्तों, गर्म पानी के एक टब में दो से तीन बड़े चम्मच सेंधा नमक को मिला लें। इसमें अपने पैरों को 10 से 15 मिनट के लिए डालें। फिर उसके बाद टॉवल की सहायता से अपने पैरों को पोंछ लें और अपने पैरों को ड्राइनेस से बचाने के लिए उन पर मॉइस्चराइजर लगाकर इसे थोड़ी देर के लिए चादर से ढक लें। गर्म और ठंडा पानी थेरेपी। गर्म और ठंडा पानी थेरेपी पैर में दर्द के इलाज के लिए एक कारगर तरीका है। गर्म पानी ट्रीटमेंट ब्लड फ्लो को बढ़ावा देने और ठंडा ट्रीटमेंट सूजन को कम करने में मदद करता है। दो पानी की बाल्टी लें, एक में ठंडा पानी और दूसरे में सहन करने योग्य गर्म पानी लें। अपने पैरों को तीन मिनट गर्म पानी की बाल्टी में डालें और तीन मिनट के बाद अपने पैरों को दस सेकंड के लिए ठंडे पानी की बाल्टी में डालें। इस प्रक्रिया को आप दो से तीन बार दोहराएं, लेकिन ध्यान रहे कि आप गर्म पानी से शुरुआत और ठंडे पानी पर समाप्त करें। आप पैरों में दर्द को कम करने के लिए 10 मिनट के लिए बारी-बारी गर्म और ठंडा पैक भी लगा सकते हैं।
सिरका। सिरका सूजन, मोच या ऐंठन के कारण होने वाले पैरों में दर्द का कारगर इलाज है। गर्म पानी की एक बाल्टी में दो बड़े चम्मच सिरके और एक छोटा चम्मच नमक या सेंधा नमक मिलाएं। फिर इसमें अपने पैरों को लगभग 20 मिनट के लिए डुबो दें। बर्फ। आइस थेरेपी भी दर्द और पैरों की सूजन को कम करने का एक प्रभावी तरीका है। एक छोटे से प्लास्टिक की थैली में कुचले बर्फ के कुछ टुकड़े डालें और दर्द को दूर करने के लिए सर्कुलर मोशन में प्रभावित हिस्से की मालिश के लिए उपयोग करें। इससे सूजन को कम करने में भी मदद मिलेगी, लेकिन ध्यान रखें कि आइस पैक का उपयोग एक समय में 10 मिनट से अधिक तक नहीं करें, क्योंकि यह त्वचा और नसों को नुकसान पहुंचा सकता है।